प्रिटिश निर्देशक डैनी बोयल एक बर फिर से वापस आ रहे हैं और इस बर वो जेम्स फ्रैंकों के साथ एक्शन ड्रामा लेकर आ रहे हैं ये रही इस फिल्म की पहली जल्दी 127 Hours बोयल की नई फिल्म है ये फिल्म मौन्टें क्लाइमर एरन रालसन की जिन्दगी पर रधारित है एरन की रोमांचे कहानी है कि वो अपने आपको कैसे बचाता है जब उस पर बोल्डर गिर जाता है और इसके बाजुओं में चोट आ जाती है जिस कारण वो उटा के टेकस के एक अंजान घाटी में फच जाता है पांच दिरों के बाद रैलसन को अपनी जिन्दगी से यह एहसास होता है कि उसमें काफी हिम्मत है और वो इस मुसीबत से निकल सकता है 65 दिवार को कूद कर और 8 मील का सफर तेह करके आखिर कार वो खुद को बचा लेता है आप लोग यही चाहेंगी कि अंत में इसके एक बाजो को काट दिया जाए यह फिल्म नौंबर में रिलीज होगी महमद साफुला आई एनस